नमस्कार, कैसे हैं आप? G-20 की बैठक अब की बार भारत में है, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में है और प्रधानमंत्री narendra modi ने जब भारत की बड़ी सफलता के बाद चंद्रयान 3 के सफल होने के बाद दिल्ली की जनता को संबोधित करते हुए जब माफी मांगा तो ये साफ लग गया कि उन्हें कुछ ना कुछ इस बात का आभास है कि G-20 मतलब दुनिया भर के विकसित 20 राष्ट्र के अध्यक्ष जब भारत में होंगे तो भारत विरोधी तत्व 2020 के दिल्ली दंगे की पुनरावृत्ति कराएगा। यदि दिल्ली में संभव ना हो पाया तो दिल्ली के आसपास के इलाकों में। तो क्या नूह में जो कुछ भी हुआ वो फेल हो गए? उसके बाद मुजफ्फरनगर में एक शिक्षिका को बदनाम करने के मामले को लेकर हिंदू मुस्लिम कांड से लेकर के ये सब कुछ जो कुछ भी हो रहा है सुदूर, उसके बाद जम्मू में फिर एक शिक्षक द्वारा एक हिंदू बच्चे के जय श्री राम बोर्ड पर लिखने पर उसकी पिटाई, ये सब कुछ कुछ इंडिकेट कर रहा है। ठीक उसी ढंग से जैसे 2020 दिल्ली दंगे के समय में शाहीन साजिश के समय दिल्ली को जलाने का षड्यंत्र रचा गया जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे। उस पूरे मामले में दंगाई सफल हुए थे लेकिन बहुत हद तक कंट्रोल कर लिया गया। तो क्या उस असफलता से, उस पूर्ण सफलता ना मिलने से एक बड़ी सीख भारत विरोधी तत्व ने लिया है? क्या सब कुछ यूं ही हो रहा है कि चीन के बॉर्डर पर जाकर के rahul gandhi लद्दाख का राग अलापते हैं और फिर अगले दिन चीन के तरफ से अपना एक नया नक्शा जारी किया जाता है जिसमें लद्दाख, अरुणाचल प्रदेश और ताइवान समेत अक्साई चीन, इन सबको चीन अपने क्षेत्र में दिखाता है। फिर rahul gandhi इसे मुद्दा बनाते हैं। भारत को बदनाम करने की ये क्या साजिश है? क्या अमित शाह योगी आदित्यनाथ की तरह आगाह हैं या फिर खट्टर की तरह पूरी तरह से फेल हैं, खट्टर की तरह सोए हुए हैं? इन चीजों को समझना बहुत जरूरी है। क्या रविश और जुबैर गैंग हार नहीं मानने वाला। और क्या जुबैर और रवीश कुमार पर शिकंजा कसने के लिए सरकार कहीं ना कहीं खौफ खा रही है? इस बात को समझना बहुत जरूरी है। अब जरा समझिए कि नूह में जो कुछ भी हुआ क्या यूं ही हो गया? नूह में एक मंदिर, एक शिव मंदिर, प्राचीन शिव मंदिर है, नरहर शिव मंदिर। और नरहर शिव मंदिर पर हमेशा की तरह, हर साल की तरह जलाभिषेक हर सोमवारी पर, सावन के सोमवारी पर होता रहा है। फिर ऐसा क्या हुआ कि नरहर शिव मंदिर में जब भोलेनाथ के, महादेव के भक्त पहुंचे तो जिहादियों ने उन्माद मचाया, उत्पात मचाया। छह से ज्यादा लोग मारे गए, कई पुलिसकर्मी जख्मी हुए। और उसके बाद भी उल्टा मुद्दा हिंदू मुस्लिम का बना करके हिंदुओं को बदनाम किया गया। रवीश कुमार अब खलियर हो चुका है, एनडीटीवी से बाहर है। रवीश कुमार लगातार विदेश में है और विदेश से रवीश अपना एजेंडा चला रहा है। कमाल की बात देखिए कि नरहर शिव मंदिर में मंदिर को घेर करके जिहादियों ने पत्थरबाजी की, हथियार चलाए, गोलीबारी की, पास के पहाड़ी से हर चीज के वीडियो उपलब्ध थे। उसके बाद भी रवीश एंड गैंग ने मोनू मानेसर को मुद्दा बनाया और फिर मोनू पर एक कविता बनाई, Monu in metro, mean Monu in your city, और इस तरह के आपको याद होगा कि उसने एक वीडियो बनाया और क्या षड्यंत्र रचा।
I have written a song for you. It's called Monunium. Here goes. Hate has a gender, hate has a mentor, hate has a face, hate has a name. Monu is in your home, Monu is in your office, Monu is in the metro, Monu is in the Mercedes, Monu is in the auto, Monu is in the Audi. Here, there, everywhere, Monu is the nightmare. Monu is your mom, Monu is your dad, Monu is your uncle, Monu is your aunt, Monu is Adosi and Monu is Padosi. Monu is your papa, Monu is your mama, Monu is your nana, Monu is your dada, Monu is your phupa, Monu is your chacha, Monu is a man, Monu is a woman. He is Monu, she is Monu, there are Monu, you are Monu. Find out Monu, flush out Monu, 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 ढैन ढैन ढैन। फिर जपो मोनू नाम की माला।
तो क्या सब कुछ यूं ही था? खट्टर सरकार रवीश कुमार एंड गैंग की दबाव में मोनू मानेसर को भी गिरफ्तार करता है और मोनू मानेसर के साथ-साथ कई ऐसे बजरंगी को गिरफ्तार किया जाता है और फिर उसके बाद उनके ऊपर खिलाफ कोई सबूत ना मिलने के बाद खट्टर सरकार को उसे छोड़ना पड़ता। तो सवाल यह है कि जब सब कुछ सामने है कि दंगा किस तरह से किया गया, नूह एक ऐसा इलाका है जिस जगह पर, जिस जगह पे बड़े बड़ी संख्या में अब शांतिप्रिय समुदाय के लोग रहते, तो फिर उस जगह पर घेर कर हिंदुओं को मारा गया। उस राज्य में जहां की सरकार bjp की है, जहां का मुख्यमंत्री संघ का प्रचारक रहा हुआ है। तो पूरी तरह से खट्टर का फेल्योर था, ये तो सच है, लेकिन इसमें विक्टिम को ही अपराधी कैसे बनाया? और उसके बाद पूरी तरह से रविश कुमार एंड मोहम्मद जुबैर गैंग ने इस पूरे मामले को मुद्दा बनाया और जब सच सामने आया तो चुप्पी लगा दी, फिर नए एजेंडे के तरफ बढ़। नूह दिल्ली से बहुत दूर नहीं है, दिल्ली एनसीआर का इलाका है फरीदाबाद, और फरीदाबाद के आगे ही तो नूह है। तो फिर क्या नेशनल कैपिटल से बहुत नजदीक होने के कारण नूह में ये उत्पात फैलाया गया ताकि दिल्ली दंगा से पहले भारत को बदनाम किया जाए? ये पूरी साजिश हिंदू मुस्लिम से जुड़ा हुआ था। नूह को किसी ढंग से कंट्रोल इसलिए किया गया ताकि बाद में सरकार के ऊपर दबाव बढ़ा सोशल MEDIA से। नूह के जो नए एसपी आए, उनका एक वीडियो वायरल हुआ और उन इलाकों में जहां ज्यादातर एक्यूज थे, उन इलाकों में जाकर के नूह के एसपी ने कहा कि या तो उन सबको सरेंडर करवा दो, वरना हमें सरेंडर करने आता है। उनका वीडियो खूब वायरल हुआ था।
आदमी की लिस्ट दे दो भाई, मैं किसी से रिक्वेस्ट नहीं करता अरेस्ट करने के लिए। जो आपको पता है दोषी को, आपको सरपंचों को अच्छे से पता है, दोषियों को अच्छे से पता है। कान पकड़ के ले आओ, वरना मैं लाऊंगा तो अपने तरीके से लाऊंगा और लाना मुझे आता है।
नहीं हमें ये, ये, ये इतना
ना लिस्ट दे के रिक्वेस्ट करूंगा ना किसी से। आप लोगों को अच्छे से पता है।
आप रिक्वेस्ट मत करो जी, कम से कम हमें तो ये पता लग जाए वो जिम्मेदार आदमी कि ये आदमी है कि हम उनको।
जिम्मेदार आदमी है गांव के, उनको सबको पता था कि उस दिन लड़के कौन कौन गए थे। पहेलियां बुझाने का काम मैं नहीं करता। जिम्मेदार लोग बैठे हो, उनको सबको पता है कौन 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 से गांव के लड़के थे। कान पकड़ के ले आओ, मैं लाऊंगा अपनी मर्जी से, एक को भी नहीं छोड़ने वाला। फोटो वीडियो सबके मेरे पास है। चाहे ये रेड चलनी पड़ जाए और मुझे मेवात का एसपी आगे और सालों तक रहना पड़ जाए, लेकिन केस मैं देख रहा हूँ तो पुराने केसों की तरह ही इस केस को भी अंजाम में पहुंचाऊंगा।
और कहते हैं नूह के इस नौजवान एसपी के कारण ही नूह में सुकून और शांति लौटी। खट्टर का कोई दृढ़ निश्चय नहीं था जैसा योगी आदित्यनाथ का है। हम समझेंगे यह भी कि योगी और खट्टर में फर्क क्या है और अमित शाह इन दोनों बीच में क्या पिस रहे हैं, या फिर अब उन्हें खट्टर की तरह अपने आप को साबित करना है या योगी आदित्यनाथ की तरह। नूह का मामला बहुत हद तक कंट्रोल हुआ, कंट्रोल क्या होना था? जब सोमवार अगला सोम, अगली सोमवारी आई और ये माना गया कि सावन अब की बार सावन दो महीने का था और आखिरी सोमवारी में जब जलाभिषेक की बात आई नरहर के शिव मंदिर में, तो खट्टर सरकार ने यह प्रण किया कि हिंदू अपने शिव के का जलाभिषेक नहीं करेंगे। उसके लिए भी रूल रेगुलेशन बनाया गया कि जलाभिषेक करने के लिए बहुत कम लोग जाएंगे, आसपास के लोग जाएंगे। खट्टर सरकार ने फरमान जारी किया कि शिव मंदिर में तो आप जाएंगे, भोलेनाथ को आप जल तो चढ़ाएंगे, लेकिन आप अपने आसपास के मंदिरों में। तो हिंदुओं की बनाई सरकार, हिंदुओं पर ही इतने रूल रेगुलेशन। तब आप यदि उसकी तुलना Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री से करेंगे तो आपको साफ समझ आएगा कि खट्टर और योगी में फर्क क्या है। एक दौर था जब Uttar Pradesh में कांवड़ियों को अपराधी कहा जाता था। और मुझे, मैंने कई बार अपने टेलीविजन, अपने शो MANISH THAKUR SHOW में यह आपको बताया है कि जब मैं अखबारों में था तो अखबारों के संपादक ये कहा करते थे सामान्यतः गाजियाबाद के रिपोर्टरों से, आज NOIDA गाजियाबाद के रिपोर्टरों से, कि कांवरिये गुंडों को के ऊपर की खबर लाओ। तो जब आप पहले ही मानसिकता बना लेते हैं कि कांवरिये गुंडे होते हैं, तो फिर रिपोर्टर अपने संपादक के दबाव में क्या कुछ खबर लाता होगा या क्या कुछ होता होगा जानते होंगे। लेकिन वही कांवरिये योगी आदित्यनाथ के राज में सब कुछ इतना बेहतर तरीके से होता है। स्वयं मुख्यमंत्री Uttar Pradesh योगी आदित्यनाथ कांवरियों पर पुष्प वर्षा करते हैं और हरिद्वार के पूरे रास्ते को सजाया जाता है। किसी की भी हिम्मत नहीं होती कांवरियों पर पथराव करे, डंडे चलाए। हमने एक शो में आपको मुजफ्फरनगर के एक संत से मिलवाया था कि कैसे उन्होंने मुहिम चलाया कि मुजफ्फरनगर से लेकर के हरिद्वार के रास्ते में जो ऐसे सड़क के किनारे दुकान हैं जो खा, किसी खास समुदाय के हैं लेकिन हिंदुओं के नाम पर खोले गए हैं, उसे बंद कराया जाए। ये इसलिए बंद कराए गए ताकि कहीं कांवरियों को के, को अशुद्ध ना किया जाए, उन्हें आप ऐसा भोजन ना कराया जाए जिससे उनका धर्म भ्रष्ट हो, या फिर हिंदुओं के दुकान के नाम पर यदि गलती से भी वहां चले गए और उनके साथ कोई ऐसी अशोभनीय घटना ना हो। योगी हर चीज के लिए तैयार। इसीलिए योगी आदित्यनाथ को बेहतरीन प्रशासक माना जाता है। योगी जानते हैं कहां कुछ हो जाए। खट्टर इन्हीं सब चीजों में फेल है। जहां योगी के राज में कांवरियों को, शिव भक्तों को किसी भी ढंग से कोई दिक्कत नहीं होती, वहां खट्टर के राज में इस तरह की असफलता हुई, फेल्योर हुआ और जलाभिषेक के लिए भी रूल रेगुलेशन लागू किया गया। वैसे अंततः करीब 3000 शिव भक्तों ने जलाभिषेक तो किया, लेकिन यह साफ दिखा कि एजेंडा चलता ही रहा। तो क्या जानबूझ करके ये प्रयास ये किया जा रहा था कि हिंदुओं को उकसाया जाए?
ये खट्टर की बड़ी असफलता रही, वरना नूह में हिम्मत कैसे हो जा रही है और किसी को Uttar Pradesh के किसी भी जिले में हिम्मत क्यों नहीं होती। आप कल्पना कीजिए, यही Uttar Pradesh था जिस Uttar Pradesh में पहले अपराधी क्या कुछ करते थे। यही Uttar Pradesh है जहां माफियाओं का राज था, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, आजम खान। आज उन सब का योगी आदित्यनाथ ने उन सबको नाथ रखा हुआ है और उन सब की करोड़ों नहीं अरबों की संपत्ति कह सकते हैं कि उनकी जब्त की जा चुकी है। उनके ज-, उनके कब्जे किए जमीन पर गरीबों के लिए घर बन गए हैं और वो घर ऐसा नहीं किसी सिर्फ हिंदुओं को दिए गए हैं। तो योगी के राज में इतने बड़े प्रदेश में सब कुछ ठीक हो रहा है, खट्टर के छोटे से राज्य में ऐसी असफलता क्यों है? लोग बताते हैं कि फरीदाबाद से लेकर के पूरे Uttar Pradesh, पूरे हरियाणा में, फरीदाबाद चूंकि delhi बॉर्डर पर है, अराजक स्थिति है। noida और फरीदाबाद में आसमान धरती का अंतर है, लेकिन दोनों delhi एनसीआर में माना जाता है। फर्क सिर्फ यही है कि फरीदाबाद खट्टर के राज में आता है और noida योगी आदित्यनाथ के राज। और यह फर्क इस, इसलिए लोगों को और चुभन देती है कि दोनों जगह पर मोदी के आदेश पर या फिर मोदी प्रेम में कह लीजिए, योगी और खट्टर को चुना गया, दोबारा चुना गया, खट्टर को भी दोबारा चुना गया। और खट्टर भी narendra modi के चयन हैं और योगी आदित्यनाथ भी नयन मो-, narendra modi के चयन हैं, लेकिन दोनों में फर्क है। और यही फर्क इसीलिए है कि जितने भी जिहादी और खैराती हैं वो खट्टर के राज में तो दंगे करा लेते हैं, लेकिन योगी के राज में यह संभव नहीं हो पाता है। लेकिन हम ये बात समझने की इसलिए कोशिश कर रहे हैं कि योगी के क्या लगातार ये प्रयास किया जा रहा है कि हमें फेल योगी आदित्यनाथ को करना है, क्योंकि Uttar Pradesh की यदि बदनामी होगी तो भारत की बदनामी ज्यादा होगी, क्योंकि Uttar Pradesh देश का सबसे बड़ा सूबा है, सबसे बड़ी जनसंख्या वाला राज्य है और Uttar Pradesh चूंकि भारत विभाजन के लिए भी सेंसिटिव प्रदेश रहा है, इसीलिए Uttar Pradesh को ज्यादा इस मामले में जलाया जा सकता है। और यदि Uttar Pradesh जल गया तो भारत को बदनामी कर दी जाएगी। क्या इसीलिए Uttar Pradesh में मुजफ्फरनगर में 2013 कांड दोहराने की साजिश रची गई? आपको याद होगा 2013 में क्या कुछ हुआ, कैसे अखलाक पैदा किया गया और कैसे आज तक रविश गैंग अखलाक वाला मुद्दा बनाए हुए है। ऐसे ऐसे अपराधियों को ही विक्टिम बना करके ट्रेन में किसी सीट के लिए हुई लड़ाई के लिए जो उत्पात मचाया गया, वो सिलसिला आज भी जारी है। मुजफ्फरनगर का मामला आपको याद होगा। एक नाबालिग मुस्लिम छात्र का पिता स्कूल आता है और पब्लिक स्कूल में वो शिक्षिका से शिकायत करता है कि उसका बेटा उदंड है, उसे उसके ऊपर सख्ती की जाए। और ये सामान्य मामला है, ये अक्सर इस तरह की चीजें होती है।
पिता की शिकायत पर शिक्षिका सख्ती करती हैं और वीडियो उस लड़के का, जिस लड़के को को पिटाई लगती है, उसका भाई बना रहा होता है। और चूंकि आमतौर पे गांव में चाहे पहले, पहले स्कूलों में सामान्य बात हुई थी कि शिक्षिका चूंकि अपने आप को कहती हैं कि वो विकलांग हैं, उठ नहीं सकती हैं। जरा उन्हीं से सुन लीजिए वो क्या कहती हैं।
एक स्कूल की वीडियो वायरल हो गई, क्या पूरा मामला है?
हम्म। वीडियो जो वायरल की गई है ये काट पीट के की गई है। ना तो मेरा ऐसा मकसद था, और क्योंकि हमारे यहाँ तो हिंदू मुस्लिम भाई भाई के उससे ही रहते हैं रिश्ते से, और ये जो जित हमारे स्कूल में तो ज़्यादातर मोमडन बच्चे ही हैं, हिंदू बच्चे कम हैं। तो उस दिन जो हुआ था ये हुआ कि वो बच्चा याद नहीं करके लाया, वो फर्स्ट क्लास का बच्चा था।
कौन सी क्लास का बच्चा?
तो उसके पेरेंट्स का दबाव था मेरे ऊपर कि इसे थोड़ा सा टाइटली पढ़ा दो। तो मैंने सोचा, उनका अब मैं विकलांग हूँ, मेरे से उठा नहीं गया, और ज़्यादातर मैं वैसे ये काम तो मैं करती नहीं, पर पेरेंट्स ने ज़्यादा ही वो किया क्योंकि दो महीने से वो एक ही वर्क दिया जा रहा था तो वो बच्चा नहीं कर रहा था। तो मैंने जो है उसे दो चार बच्चों से उसको कहा कि दो चार बच्चे से लगा दो तो ये काम करने लगेगा। और बस उनका जो है एक चाचा बैठा था वहीं, उसका चाचा जो बैठा था वो मुझसे बात भी कर रहा था और वीडियो बना रहा था। तो उसमें मैंने एक लाइन कही थी कि जितनी भी मोमडन माएँ हैं वो अपने बच्चों को मामाओं के यहाँ मत लेके जाओ क्योंकि एग्ज़ाम आने वाले हैं और बच्चा जो है एग्ज़ाम नहीं दे पाता, हमारे स्कूल का लॉस होता है पढ़ाई का। बस मैंने ये लाइन बोली थी, तो उन्होंने काट पीट के उस लाइन में एक मोमडन वर्ड तो रखा और उन्होंने सारा काट दिया। और मेरा ये मेरा ये इंटेंशन नहीं था। मैं तो सब बच्चों को अपने बच्चों की तरह ही ट्रीट करती हूँ और हैं भी सारे अपने बच्चे। टीचर के लिए तो सब अपने ही बच्चे होते हैं। हम तो ये चाहते हैं कि बच्चा अच्छी शिक्षा प्राप्त करके हमारे स्कूल से निकले, इसमें हिंदू मुस्लिम की कोई बात नहीं थी।
जी, शिक्षिका ने कहा कि हम विकलांग हैं, हम उठ नहीं पाते थे, इसीलिए जब पेरेंट्स ने उसके कहा तो हमने बच्चे के ऊपर सख्ती करवाई। हो सकता है कि मुझे लगता है कि वो गलती हो गई, लेकिन शिक्षिका ने कभी कल्पना नहीं की थी कि हिंदू मुस्लिम का मामला बन जाएगा। लेकिन ये हिंदू मुस्लिम का मामला बना दिया गया। मोहम्मद जुबैर ने इस वीडियो को अपने तरीके से वायरल किया, क्योंकि उसने बच्चे के भाई ने उस वीडियो को एक जगह भेजा, उसके बाद ये वीडियो कई जगह गए और पूरी तरह से वायरल हुआ। उसके बाद रवीश कुमार, जिसके इतने बड़े फॉलोअर्स हैं, उसने वायरल किया और इन सबने इस बात को भूल करके कि ये जुवेनाइल एक्ट के तहत मामला बन सकता है। बच्चे की तस्वीर, जिस बच्चे को पीटा जा रहा है, जो बच्चा मार रहा है, उन दोनों तस्वीरों को बिना ब्लर किए नहीं चलाया जाना चाहिए था। रवीश कुमार जो अपने आप को इतना बड़ा पत्रकार कहता है, उसने भी ये गलती की। उसने डर के मारे बाद में ट्वीट डिलीट किया और फिर दूसरी ट्वीट कहा कि हमने ये ट्वीट इसलिए डिलीट कर दिया ताकि ये बच्चे के, नाबालिग बच्चे का चेहरा सार्वजनिक ना हो। क्या रवीश कुमार को ये पता नहीं था, या फिर रवीश rahul gandhi के एजेंडे को विदेश से चला रहा था और वो मोहम्मद जुबैर के साथ? मोहम्मद जुबैर पर तो एफआईआर हो गई, रवीश कुमार पर क्यों नहीं हुई? जब सेम अपराध के लिए मोहम्मद जुबैर पर एफआईआर हुई तो रवीश कुमार पर क्यों नहीं हुई? क्या इसलिए कि वो मैग्सेसे अवार्डी है और भारत को बदनाम कर सकता है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है? तो क्या अभिव्यक्ति की आज़ादी की आड़ में ये लोग भारत को जला देंगे? मोहम्मद जुबैर पर पहले भी एफआईआर हुई, लेकिन सख्ती नहीं हो पाई। आपको नूपुर शर्मा प्रकरण याद हो? नूपुर शर्मा के मामले में किस तरह से मोहम्मद जुबैर ने वीडियो के साथ छेड़छाड़ किया था, नूपुर ने खुद भी इस मामले की शिकायत की थी। आज नूपुर इस मामले में लगातार पीड़ित है और मोहम्मद जुबैर छुट्टा घूम रहा है। वैसे अभी भी मोहम्मद जुबैर की गिरफ्तारी नहीं हुई है, लेकिन वो योगी आदित्यनाथ की चक्की में पिसने वाला है, इतना तय है। तो फिर रवीश कुमार की के ऊपर सख्ती क्यों नहीं हो रही? क्या ये हार नहीं मानेंगे मोहम्मद जुबैर और रवीश कुमार? क्या जब तक 2020 दंगे की तरह G-20 के बैठक से पहले भारत को जलाना दे, ये पूरी तैयारी इस लिहाज से हो चुकी हुई? क्या ये हार ना मानने की कंडीशन में वो सब कुछ भी होगा जो कुछ मंदिरों के सामने अक्सर होता है कि मंदिरों के सामने गाय काट के फेंक दिया जाए ताकि हिंदू उग्र उग्र हो जाए? ये चीज़ें कई बार चीज़ें सामने आई हैं। यदि इससे भी लोग ना हो तो किसी मस्जिद के सामने में उनके धार्मिक ग्रंथ के को फाड़ करके फेंक दिया जाए, या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि सुअर यदि काट के फेंक दिया गया तो दंगा हो जाए। क्या ये पूरी तैयारी ऐसी है? और इतना सब कुछ होने के बाद भी delhi पुलिस या खट्टर की पुलिस सचेत नहीं है। delhi से जितना दूर का इलाका होगा उस इलाके में यदि कुछ भी होगा तो उसका इंपैक्ट बहुत नहीं पड़ेगा। इसीलिए क्या हरियाणा के नूंह को टारगेट किया गया, इसीलिए क्या मुजफ्फरनगर को टारगेट किया गया, क्योंकि delhi एनसीआर के नजदीक ही आते हैं।
जरा शरारत के खेल को समझिए। नूह के मामले को इतना उन्माद और उत्पात फैलाने वालों ने जम्मू के मामले को कितना हल्का बना दिया। जम्मू का कठुआ कांड आपको याद होगा। इसी रवीश गैंग ने उस समय कठुआ कांड में एक नाबालिग लड़की के साथ का मामला, मंदिर में उसके साथ कई आपराधिक कृत्य को फर्जी तरीके से करके हिंदुओं को बदनाम करने की कोशिश की थी, पुजारियों को बदनाम करने। लेकिन अब की बार कठुआ का मामला अलग था। वो मुजफ्फरनगर से बिल्कुल मिलता जुलता मामला था, लेकिन दोनों के साथ इस भारत विरोधी गैंग ने क्या कुछ खेल खेला। कठुआ में एक मुस्लिम प्रिंसिपल, मुस्लिम शिक्षक ने एक बच्चे की पिटाई सिर्फ इसलिए की क्योंकि उसने ब्लैक बोर्ड पर जय श्री राम लिखा, और जब उसने जय श्री राम लिखा तो जबरदस्त उसकी पिटाई हुई, एक मामला सामने आया, वो बेहोश हुआ। तो इसी गैंग ने यह कहना शुरू किया कि बच्चे को बोर्ड पर जय श्री राम लिखने की प्रेरणा कहां से मिलती। समझिए कि हिंदुओं की भावनाओं को भड़काने की पूरी कोशिश की गई और उस मामले को मुद्दा इन लोगों ने नहीं बनाया। तब यह साफ समझ में आता है कि क्या ये सब कुछ ऐसे ही हुआ, ये सब कुछ ऐसे ही हुआ। और मामला यहीं तक नहीं है। सबसे ज्यादा टारगेट योगी आदित्यनाथ को ही क्यों किया जाता है यह भी समझना होगा। जब मथुरा में रेलवे ने मथुरा कृष्ण मंदिर के पास अतिक्रमण को हटाने का मुहिम चलाया कई नोटिस के बाद, तो सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका आ जाती है और यह कहा जाता है कि मुस्लिमों के साथ ही उत्पीड़न हो। कमाल की बात है, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर ही अतिक्रमण को हटाया जा रहा था। इस देश में अतिक्रमण को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के सख्त निर्देश हैं, उसके बाद भी मथुरा में चूंकि शांति प्रिय समुदाय के लोग ने ही उस शाही ईदगाह के आसपास जो रेलवे का की जमीन है उसे कब्जा किया हुआ था। रेलवे की जमीन देश में सबसे ज्यादा मानी जाती है और इसलिए होती है क्योंकि रेलवे का विस्तारीकरण यदि होगा, इसीलिए रेलवे के आसपास की जमीन खाली छूटी हुई होती है। आमतौर पे खास समुदाय के लोग वहां कब्जा जमा लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में याचिका आई और सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसा व्यक्ति याचिका लेकर के आया जिसका कोई लोकस नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने उससे पूछा, तुम्हारा लोकस क्या है? सिर्फ इसलिए कि मुसलमान हो। उसका उस जगह से कोई लेना देना नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर की कार्रवाई पर रोक लगा। अच्छी बात यह है कि योगी आदित्यनाथ की सरकार है और रेलवे उनके प्रशासन, यूपी पुलिस के प्रशासन के अंदर उस अतिक्रमण को खत्म कर रहा था। सुप्रीम कोर्ट में रेलवे ने बताया कि हमने अतिक्रमण खत्म कर दिया है, लगभग 140 मकानों को ध्वस्त कर दिया है, अब उसकी जरूरत नहीं है। ये योगी स्टाइल ऑफ politics था। यदि ऐसा नहीं होता तो वहां पर भी मुद्दा बना दिया जाता।
तब आप इस पूरे प्रकरण को आप जहांगीरपुरी से देखेंगे तो जहांगीरपुरी में भी एक खास समुदाय का ही मामला। दिल्ली पुलिस का मामला था, सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत वहां बुलडोजर चलवाया, रुकवाया और वो बुलडोजर रुक गया। मामला यहीं तक नहीं है, मामला यह है कि एकाएक खालिस्तान का मुद्दा कनाडा में उठाला गया और दिल्ली के कई मेट्रो स्टेशन पर चौरासी जिनोसाइड का मामला, सिखों के नरसंहार का मामला, ये तमाम चीजें एकाएक क्यों उछल रही? क्या एक पूरी साजिश G-20 के साथ के दौरान भारत को बदनाम करने की पूरी तैयारी हो चुकी हुई है कि भारत शांति प्रिय देश नहीं है, भारत में लोकतंत्र सुरक्षित नहीं है, भारत में मुसलमानों और सिखों के साथ, अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होता है? क्या इसका पूरा एजेंडा तैयार कर लिया गया है? और इसीलिए रवीश कुमार जैसे लोग विदेश से एजेंडा चला रहे हैं और मोहम्मद जुबैर जैसे लोग देश से। इन तमाम लोगों के Twitter हैंडल को देखा जाना चाहिए कि एजेंडा क्या चला रहे हैं। ऐसा ना हो जाए कि सब कुछ हो जाए और हम लकीर पीटते रह जाएं। योगी आदित्यनाथ के राज में तो ये बहुत मुश्किल है, उन्होंने सब कुछ करके दिखा दिया, लेकिन खट्टर के राज में, अमित शाह की प्रशासन वाले दिल्ली में, क्योंकि दिल्ली में 2020 हिंदुओं को फिर से डरा रहा है कि किस तरह से आम आदमी पार्टी का पार्षद ताहिर हुसैन ने अपने छत से पत्थरबाजी करवाई, पेट्रोल बम और गुलेल बम फिंकवाया। उसके वीडियो आज भी मौजूद हैं, तस्वीरें गवाह दे रही है कि कैसे ताहिर ने आईबी के एक ऑफिसर को किस तरह से मरवा दिया, दिल्ली को जला दिया। उसके बाद भी रवीश कुमार एंड गैंग ने उस ताहिर हुसैन के पक्ष में रिपोर्टिंग की, उसे निष्पक्ष बताने की साजिश रची गई। दिल्ली के दंगाइयों को बचाने के लिए रवीश कुमार ने इस मामले का, के, का जो मुख्य एक्यूज्ड है ताहिर हुसैन के साथ जम्मू कश्मीर वाला उमर खालिद, उसके पक्ष में मुहिम चलाया। हमने उस पर भी आपको वीडियो विश्लेषण दिया था कि कैसे अमेरिका में जब हम भारत के प्रधानमंत्री गए थे तो उस समय में मोहम्मद उमर खालिद के को लेकर के कि एक हजार दिनों से उमर खालिद जेल में। सोचिए, इस देश की सुप्रीम कोर्ट ने उसे जमानत नहीं दी है, लेकिन प्रेस क्लब ऑफ इंडिया की वो तस्वीर बताती है कि उमर खालिद के बाप के साथ रवीश कुमार ने कैसे एजेंडा चलाया। तो हम ये लगातार ये कह रहे हैं कि एक व्यक्ति को यदि पत्रकारिता का पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार उसे दिला दिया जाए तो उसे देश जलाने की अनुमति दी जा सकती है। G-20 भारत के सम्मान का उत्सव है। प्रधानमंत्री ने इस बात को इस बात का आगाह है और इस बात को लेकर के वो सचेत हैं। उन्होंने कुछ बोला नहीं, लेकिन प्रधानमंत्री को संदेश को सुनिए जो G-20 के समय में उन्होंने कहा था। G-20 के लिए उन्होंने कहा था कि दिल्ली को तैयार रहना पड़ेगा, कुछ दिनों की परेशानी दिल्ली में हो सकती है।
G-20 की मेजबानी पूरा देश मेजबान है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा जिम्मेवारी मेरे delhi के भाइयों बहनों की है, मेरे delhi के नागरिकों की है। और इसलिए देश की साख पर रत्ती भर भी आंच न आए, ये हमारे delhi को करके दिखाना है। देश की आन बान शान का झंडा ऊंचा करने का सौभाग्य मेरे delhi के भाइयों बहनों के पास है। और इतनी बड़ी मात्रा में विश्व से मेहमान आते हैं तो असुविधा तो होती ही होती है। अपने घर में भी अगर पांच सात मेहमान आ जाए तो घर के लोग मुख्य सोफा पर नहीं बैठते, अगल वाली छोटी सी चेयर पर बैठ जाते हैं, क्योंकि मेहमान को जगह देते हैं। हमारे यहां भी अतिथि देवो भव के हमारे संस्कार हैं। हमारी तरफ से जितना ज्यादा मान सम्मान स्वागत हम दुनिया को देंगे, वो सम्मान अपना बढ़ाने वाले हैं, हमारा गौरव बढ़ाने वाले हैं, हमारी साख बढ़ाने वाले हैं। और इसलिए सितंबर में 5 तारीख से लेकर के 15 तारीख तक बहुत सारी गतिविधियां यहां रहेगी। मैं delhi वासियों से आने वाले दिनों में जो असुविधा होने वाली है उसकी क्षमा याचना आज ही कर लेता हूं। और मैं उनसे आग्रह करता हूं, ये मेहमान हम सबके हैं, हमें थोड़ी तकलीफ होगी, थोड़ी असुविधा होगी, ट्रैफिक के सारी व्यवस्थाएं बदल जाएगी, बहुत जगह पे हमें जाने से रोका जाएगा, लेकिन कुछ चीजें आवश्यक होती है। और हम तो जानते हैं परिवार में अगर शादी भी होती है ना, तो घर के हर लोग कहते हैं अगर नाखून काटते समय थोड़ा सा अगर खून निकल गया हो तो भी लोग अरे भाई संभालो, घर में अवसर है, कुछ चोट नहीं लगनी चाहिए, कुछ बुरा नहीं होना चाहिए। तो ये अपना बड़ा अवसर है, एक परिवार के नाते ये सारे मेहमान हमारे हैं। हमें हम सबके प्रयासों से ये हमारा G-20 समिट शानदार हो, रंग बिरंगा हो, हमारा पूरा delhi रंग राग से भरा हुआ हो। ये काम दिल्ली के मेरे नागरिक भाई बहन करके दिखाएंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है।
प्रधानमंत्री की उस बात में ही एक भय दिखता है, क्योंकि इनके करतूत पीछे देश ने देखा हुआ है। उम्मीद की जानी चाहिए कि योगी आदित्यनाथ की नजर जिस तरह से पैनी है, वैसी पैनी नजर अमित शाह की भी होगी। देश के गृह मंत्री से लोगों को ज्यादा उम्मीद है। अमित शाह देश के गृह मंत्री हैं, उन्हें खट्टर की तरह किसी चीज को इग्नोर करना है या योगी की तरह सशक्त, ताकि भारत विरोधी तत्वों पर कंट्रोल किया जा सके। G-20 की बैठक भारत को नए तरीके से दुनिया में एक नई तस्वीर पेश करनी है। भारत दुनिया के विकसित राष्ट्र देश देखेंगे कि भारत पिछले 10-20 सालों में कैसे बदल चुका हुआ है। चांद पर हमारा पहुंचना और फिर सूरज की तरफ हमारी नजर, ये बता रही है कि भारत कैसे महाशक्ति बनता जा रहा है। 10वें से लेकर के हम 5वें पायदान पे आर्थिक रूप से पहुंच गए हैं। हमारी नजर तीसरे पायदान पर है, लेकिन कौन है जो हमारा पांव खींचने की साजिश रच रहा है? कौन है अपना है जो भारत को बदनाम और बर्बाद करने की साजिश रच रहा है? ये बहुत जिम्मेदारी है इस देश की, इस देश के प्रशासन की, आम जनता की भी जिम्मेदारी है कि इन सब पर नजर रखें। लेकिन सरकार बड़ी चीज होती है, देश बहुत भरोसे से किसी को चुनता है। उम्मीद की जानी चाहिए कि योगी आदित्यनाथ वाला भरोसा अमित शाह भी देंगे और G-20 के समय भारत को बदनाम करने वालों पर शिकंजा कसा जाएगा, उन्हें उनके ऊपर सख्ती की जाएगी ताकि भविष्य में कोई फिर ऐसी हरकत ना कर सके। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा? इसके कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करने से हमारा मनोबल बढ़ता है। इससे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।